Hello and welcome back, this is Binod Sharma and you are watching English by Binod Sharma. तो SP Bakshi के बुक से जो हम synonyms antonyms कर रहे थे, तो आज इस सीरीज में हम के से स्टार्ट होने वाले वर्ड्स कवर करेंगे। तो बहुत ही छोटा वीडियो रहने वाला है, वीडियो का साइज बहुत ही छोटा रहेगा क्योंकि के से के के ग्रुप में बहुत ही कम शब्द है, आ, मुश्किल से फाइव और सिक्स वर्ड्स यहाँ पर है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो के से स्टार्ट होने वाले में जो हमारा पहला वर्ड है ये है किंड्रेड। इसको हम पढ़ते हैं किंड्रेड। अभी किंड्रेड का मतलब क्या होता है, ध्यान देना। पहला वर्ड है किंड्रेड। अगर हम ध्यान से देखेंगे तो किंड्रेड के अंदर भी एक वर्ड है के I N, कीन। तो अपने आप में कीन भी एक वर्ड होता है। जब कभी भी हम कीन कहते हैं तो कीन का मतलब होता है रिलेटिव, कीन का मतलब होता है रिलेटिव्स। तो भाई बंधु, आपके सगे संबंधी, सगे संबंधी लोगों को हम कीन कहते हैं। तो कभी भी ये वर्ड आपको कीन देखने को मिले ना, तो कीन का मतलब होता है भाई बंधु, रिलेटिव्स, आपके फैमिली, आपके फैमिली के रिलेटिव्स, जो भी रिलेटिव्स हो ना, उसी को हम क्या कहते हैं, कीन कहते हैं। तो कीन से ही बना है किंड्रेड। तो किंड्रेड का मतलब क्या हो गया, रिलेशन हम कह सकते हैं। किंड्रेड का मतलब स्पेसीज भी है, रिलेटिव या अफिनिटी। अफिनिटी का मतलब लगाव होता है। तो लगाव हमारा उसी से होता है जिससे हमारा संबंध होता है, रिलेशन होता है, जिसमें हमारा परिवार वाला फीलिंग होता है, ठीक है। तो उसी को हम एफिनिटी कहते हैं। और किंड्रेड का मतलब सिमिलर भी होता है। जब कोई भी चीज एक जैसा हो ना, तो उसको हम सिमिलर या फिर किंड्रेड भी कह सकते हैं। तो इसका अगर हम अपोजिट वर्ड की बात करें तो इसका antonym हो जाएगा अनरिलेटेड या डिसिमिलर। जैसे अभी मैंने क्या बताया, किंड्रेड का मतलब सिमिलर भी होता है, तो इसका अपोजिट डिसिमिलर हो गया, ठीक है। उसके बाद है हेट्रोजेनस, डिस्पैरेट। तो ये सारे वर्ड्स जो है ये किंड्रेड के antonyms है। नेक्स्ट वर्ड देखो क्या, नेक्स्ट वर्ड है कीन। तो कीन का मतलब क्या होता है, K double E N, keen. Keen का मतलब होता है, कीन का मतलब होता है वेरी इंटरेस्टिंग, वेरी इंटरेस्टिंग। और कीन का मतलब शार्प भी होता है, कीन का मतलब शार्प भी होता है। तो कीन के लिए एक और अच्छा वर्ड है ईगर है। देखो ईगर यहां पर synonym में भी लिखा हुआ है ईगर। तो सबसे पहले ध्यान देना कीन का मतलब क्या होता है। जब आप किसी चीज में बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड रहते हैं, उस चीज को करने के लिए, उस चीज को जानने के लिए, उसे समझने के लिए, तो उसी को हम कीन कहते हैं। जैसे I am keen to know the news, तो मुझे न्यूज जानने की बहुत ही उत्सुकता है। तो जब आप किसी चीज को जानने के लिए बहुत ज्यादा ललायित रहते हैं, आप बहुत ही इंटरेस्टेड रहते हैं, तो उसी को कीन कहते हैं। और कीन का मतलब कोई भी ऐसा चीज जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग हो, उसके लिए भी हम यूज कर सकते हैं।
और कोई भी चीज जो कोई बिल्कुल शार्प हो, देखो शार्प हमारा माइंड भी होता है, शार्प हमारा कोई टूल्स भी हो सकता है, कोई औजार भी हो सकता है, जैसे नाइफ, एक कीन नाइफ, अगर आप ए शार्प नाइफ कहते हो तो आप एक कीन नाइफ भी कह सकते हो, तो दोनों का मतलब सेम होता है। तो इसका कीन का अगर हम synonym का बात करें तो इसका मतलब हो गया, देखो synonym में शार्प हो गया, पॉइग्नेंट हो गया। पॉइग्नेंट का मतलब होता है, ठीक है, दुख से भरा हुआ। और ईगर, ध्यान दीजिएगा, ईगर, ईगर का मतलब क्या हुआ? ईगर का मतलब होता है किसी चीज को जानने के लिए उत्सुक रहना, बेताब रहना। एक्यूट, तो एक्यूट शार्प के सेंस में हो गया, है ना, तो हम शार्प माइंड कहते हैं, तो कीन माइंड भी कह सकते हैं। बात समझ में आ रही है? तो I hope कि कीन का मतलब आपको समझ में आ गया। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। नेक्स्ट वर्ड देखो क्या है। नेक्स्ट वर्ड है नेव। नेव का क्या मतलब होता है? K N A V E, knave. तो इसको हम नेव पढ़ते हैं। तो नेव का मतलब क्या होता है? नेव का मतलब होता है बेईमान, गुंडा, बदमाश। तो जो बेईमान टाइप के लोग होते हैं, गुंडा होते हैं, बदमाश होते हैं, उसी को हम नेव कहते हैं, ठीक है। तो इसका synonym हो गया डिसऑनेस्ट, स्काउंड्रल, वेगाबॉन्ड, जो आवारा टाइप के लोग हो, रोग। इसका antonym हो जाएगा पैरागॉन, इनोसेंट, बेनिफैक्टर, आइडियलिस्ट, जो इनोसेंट हो बिल्कुल, जो दूसरों को केवल फायदा पहुंचाने के बारे में सोचे, दूसरों को नुकसान पहुंचाने के बारे में नहीं सोचे, जो नुकसान पहुंचाने के बारे में सोचता है वैसे लोगों को नेव कहते हैं, और जो जो दूसरे के भलाई चाहे उसको बेनिफैक्टर कहते हैं। बात समझ में आ रही है? अगला वर्ड देखो क्या है। अगला वर्ड है नेल। अगला वर्ड है knell, K N E double L. Knell का बेसिकली मतलब होता है बेल, घंटी या घंटा। तो ये घंटा खास करके देखो ये कैसा बेल है भाई, नेल कैसे बेल को हम कहते हैं? जो घंटी किसी के मृत्यु पे बजाई जाती है, किसी के अंतिम संस्कार में, उसके, उसके फ्यूनरल में बजाई जाती है, आपने देखा होगा कुछ इस तरह से। तो जो घंटी किसी के डेथ पे बजाई जाए, किसी के शोक, शोक पे बजाई जाए, मतलब शोक संदेश के लिए, अगर आप आ, किसी के मृत्यु होने पे, है ना, या कुछ फेलियर पे हम जब शोक, शोक जताते हैं तो शोक जताने के लिए भी ये नेल बजाया जाता है। तो इसलिए देखो इसका synonym क्या हो गया, इसका synonym हो गया डेथ नेल। डेथ नेल का मतलब डेथ बेल, मृत्यु पे जो बजाया जाए। लास्ट ब्लो, है ना, जो ट्रम्पेट है उसको लास्ट बार बजाया गया। डेमोलिश करना, ठीक है, नेल का, इसका नेल का मतलब बर्बाद करना भी होता है, खत्म करना भी होता है, सप्रेस करना भी होता है, तो इसका synonym हो गया ये। अगर हम इसके antonym की बात करें तो इसका antonym क्या हो जाएगा, इसका antonym हो जाएगा रिकंस्ट्रक्शन, रीडिस्कवरी, प्रोक्रिएशन और रिसरेक्शन। सो ये सारे वर्ड्स डेमोलिश करने के सेंस में ये सारे अपोजिट वर्ड्स इसके हो गए। I hope कि आपको नेल समझ में आया कि नेल का मतलब क्या होता है। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं।
Next word is naughty. तो ध्यान देना, एक नॉटी ये होता है N A U G H T Y, तो ये नॉटी अलग है, इस नॉटी का मतलब नटखट होता है, बट ये नॉटी ये वाला नॉटी नहीं है, ध्यान देना। ये जो नॉटी है ये नॉट से बना के एन ओ टी, ठीक है, K N O T, knot. Knot का मतलब क्या होता है? नॉट का मतलब होता है गांठ। जब रस्सी में या धागे में जब आप गांठ बनाते हैं ना, तो गांठ को हम नोट कहते हैं, ठीक है। तो उसी से बन गया नॉटी, ये एडजेक्टिव का फॉर्म हो गया। तो नॉटी का मतलब जिसमें ढेर सारा गांठ बना हुआ, और जिस चीज में बहुत ज्यादा गांठ बना हो ना, बहुत ज्यादा पेंच बना हो ना, वैसे चीज क्या होते हैं, कॉम्प्लिकेटेड होते हैं। तो हम कह सकते हैं कि इसका मीनिंग क्या हो गया, इसका मीनिंग देखो सिनोनिम में क्या हो गया, कॉम्प्लिकेटेड, डिफिकल्ट। कोई चीज जो नॉटी होते हैं बहुत ही डिफिकल्ट होते हैं, एडवर्स होते हैं, ऑनरस हो गया। तो कोई भी चीज जो बिल्कुल जटिल है, जिसको सुलझाना मुश्किल है, वो डिफिकल्ट है, पेचीदा है, उसी को हम नॉटी कहते हैं। तो आप ऐसे समझ सकते हैं, जब बहुत सारे गांठ बन जाए ना तो उसको सुलझाना मुश्किल हो जाता है, उसी से बना नॉटी। इसका अगर हम antonym की बात करें तो इसका antonym हो गया सिंपल, मैनेजेबल। जो चीजें बिल्कुल सिंपल है, सीधा साधा है, जिसको आराम से आप टैकल कर सकते हैं, उसके साथ डील विथ कर सकते हैं, जो कि मैनेजेबल है, अट्रैक्टेबल है, फ्लेक्सिबल है। तो ये सारे वर्ड्स जो है नॉटी के अपोजिट वर्ड है। तो के वाले में बहुत ही कम शब्द थे, तो इसलिए ये हमारा कंप्लीट हो गया। टोटल अगर हम देखें तो के वाले में वैसे ऐसा नहीं कि पूरे इंग्लिश में के से केवल इतना ही शब्द है, और भी बहुत सारे शब्द है। चूंकि SP Bakshi में ये सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट शब्द को शामिल किया गया है, तो इसलिए आपको के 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 ग्रुप में यहाँ पर इतना ही वर्ड मिलेगा। एक ये हो गया किंड्रेड, एक है कीन, एक है नेब, एक है नेल और एक है नॉटी। तो कुल मिला के थ्री वर्ड्स इधर हो गए और टू वर्ड्स इधर, यानी फाइव वर्ड्स हम लोगों ने यहाँ पर सीखा के से स्टार्ट होने वाले। But all these words are very important examination के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ऐसे शब्द के से स्टार्ट होने वाले आते रहते हैं। एंड आई होप कि इसके सारे synonyms, antonyms और इसके मीनिंग भी आपको बहुत अच्छे से पता चल गया। तो अगले वीडियो में हम एल से स्टार्ट होने वाले बनाएंगे, तो आप वेट कीजिए अगले वीडियो का। बहुत जल्द, अ, अगले ही, अ, बहुत जल्द ही एल से स्टार्ट होने वाले भी हम वीडियोस बन-, अ, वीडियो बना देंगे। तो ठीक है, अ, इस वीडियो के लिए बस इतना ही। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching. Till then it's a good bye, take care.